समुद्र तीरे शैशीना प्रधिष्टितं प्रभास्तीर्थे पर्मं पवित्रं सो यानिकी चंद्र ने जिनकी स्थापना प्रभास के समुद्र तट पर की है वह विश्व का सर्व प्रथम जोतरलिंग सोमनात महादेव शिव शंकर की अनुपम शक्ती का स्त्रोत सोमनात मंदर कित-कितने आक्रमनों की बावजूद तस से मस ना हुआ गुजुरात के पुत्र श्री सर्दार वल्लभाई पटेल के प्रयासू से श्री सोमनात मंदर का नवनर्मान हुआ हमारे देश के माननिय प्रधान मंत्री श्री नरिंद्र मोदी जी ने बतार ट्रस्टी व अध्यक्ष पिछले दस वर्षों में सोमनात के विकास को नई दिशा दिखाई उनके नेत्रत्व में मंदर के गर्बग्रह व शिखर के कलश को सुवर्न मंदत और लाइट और साउंड से मंदर को रोशन किया गया विविद अथिती भवन में यात्रियों को विश्वस्तरिय सुविधा दिलाई एवं राम मंदर निर्मान व भालका तीर्थ का नव निर्मान कर आज सोमनात के माहौल को ऐसा बनाया है कि यहां आने वाले यात्रियों की संख्या में पांच गुणी वृध्धी हुई और इसे वृध्धी को आगे ले जाते हुई माननिय नरिद्र मोधी जी आज असंख्य भक्तों के लिए परेटन आध्यात्मन व इतिहास से जुड़े स्थलों का लोकारबन वश्यला न्यास कर रहे हैं जिसमें सर्व प्रथम है सोमनात के प्राकृतिक सौंदर को ध्यान में रखकर भारत सरकार के परेटन मंत्राले की प्रशाद यूजना अंतरगत बनाया गया समुद्र दर्शन पत समंदर के किनारे बनाया गया डेड़ किलोमेटर लंबा यह समुद्र दर्शन पत श्री सोमनात मंदर से लेकर प्रिवेनी संगम तक सागर की उचलती लहरों को आगे बढ़ने से रूखेगा और भगवान शिवशंकर से मिलने आ रहे दर्शनार्थियों को लहरों से बाते कराएगा पबलिक इड्रिस सिस्टम वो CCTV सुरक्षा से सुसजज़त यह वौकवे दर्शनार्थियों को सुरक्षत और सलामत रखेगा बच्चों से लेकर बुजर्गों तक हर कोई इस पत का आनंद लेने आएगा और साथ ही स्थानिय लोगों के लिए लेकर आएगा रोजगार के नए अवसर इसी श्रिंखला में इतिहास से जुड़ा पहलू है सोमनात प्रदर्शनी गैलरी यहाँ गैलरी मात्र मंदर स्थापत्य की थीन पे बनी है श्रे सोमनात मंदर के थंड़त अवशेशों को यहाँ संजो के रखा गया है मंदर की वास्तुकला स्थापत्य का महत्व एवं अन्य जानकारी हिंदी एवं इंगलिश भाषा के साथ ब्रेल लीपी में भी दी गई है ताकि हर एक व्यक्ती हमारे भव्य इतिहास से रूबरू हो पाए इसी श्रिंखला में आगे है इन दौर की मराठा महरानी मातोश्री अहिल्याबाय होलकर द्वारा सं 1783 में स्थापत किया गया प्राचीन सोमनात मंदर सोमनात पे हो रहे आकरमणों के दौर में इसी मंदर में सोमनात महादेव की पूजा होती थी मर्यादित परिसर क्षेतर और दुरगम प्रवेश द्वार वाले पुराने मंदर परिसर का नवनिर्मान कर कुल 1,800 स्क्वेर मिटर की एरिया को मंदर परिसर में शामिल किया गया वह मंदर के प्रवेश मार्क को सरल कर सन्मुक प्रवेश बनाया गया है प्रथम मंजिल पे बनाए गए दो होर्ड, नीचे मंजिल पे बनाई गई दुकाने और विशाल परिसर यहां हो रहे आध्यात्मिक चिंतन को और आगे लिजाए ला साथ ही सोमनात परिसर में हो रहा है श्री पारवती मंदर का शिला म्यास सोमनात महादेव के सानिध्य में पारवती मंदर का संकल्प रखा श्री सोमनात ट्रस्ट ने और सूरत के भेकुबाई धामेलिया वह उनके परिवार के सहयोग से आज यह सपना सच होने जा रहा है देर्ग दरश्टा प्रधान मंत्री श्री नरेंद्र मोदी जी के संकल्प से आज प्रभास तीर्थ की भक्ती की खुश्बू विश्व के हर कोने में प्रसारत होगी आज उत्सव है प्रभास के हरे कण में श्रव के उपस्थिती का जय सोना